जो प्रयोग हम करने वाले हैं वो आवर्त सारणी के पाठ पर आधारित है हमने आधोनिक आवर्त सारणी के दीरगल रूप का अध्यन किया है सारे तत्वों को उनके ऑणों करमान के अनुसार बढ़ते हुए करम में रखा गया है अब प्रश्ट उपस्तित होता है कि हमारे आज़ पास व्यापत योगीकों में से मूल तत्वों को किस प्रकार पहचाना जाए इस प्रश्ण के बारे में काफी लंबे अर्से से चर्चा होती आ रही है। इसके लिए एक विशुष्ट पधरी का इस्तमाल किया जाता है जिसे गुणात्मक विश्रेशन कहते हैं। चलिए एक आसान सा प्रयोग करके देखते हैं जिससे हमें पता चलेगा कि योगिकों में इसे मूल तत्वों को किस प्रकार पहचाना जाता है। आधोनिक आवर्त सारणी के सत्रवे संगू में फ्लोरीन, क्लोरीन, आयोडीन, अस्टातीन ये तत्वा आते हैं। ये सारे अधातू हैं जो धातू के साथ मिलकर आयनिक योगिक बनाते हैं। जैसे सोडियम धातू है और क्लोरिन अधातु है Sodium और क्लोरिन आपस में एक आयनिक बंध बनाते है और sodium chloride की निर्मिती होती है इस प्रयोग में हम chloride, bromide और iodide के क्षारों में से उनके आयनों की पहचान करेंगे इस प्रयोग के लिए हमें परखनलिका, stand और dropper के आवशक्ता होगी इसके साथ सिल्वर नाइट्रेड्स योगिक अर्थात AGNO3 की भी हमें अवशक्ता होगी इसके साथ हमारे पास तीन प्रकार के क्रिस्टिलिय पाउडर भी है यह पाउडर पोटेशियम क्लोराइड, पोटेशियम ब्रोमाइड और पोटेशियम आयोडाइड की है आमतोर से इस प्रयोग के लिए हम इने पाउडर के रूप में इस्तमाल नहीं करते हम इनके पानी के घोल का उपयोग करते हैं चलिए इसकी प्रक्रिया देख लेते हैं हमने पोटेशियम क्लोराइड, पोटेशियम ब्रोमाइड और पोटेशियम आयोडाइड को अलग-अलग परक्रियों में लिया जिनने हमने A, B और C नाम दिया अब हमें ये जानना है कि किस परक्रियों में वास्तव में क्या है अर्थात किस परखनली में क्लोराइड है, किस में ब्रोमाइड है और किस में आयोडाइड है अब हम इन परखनलीों को अर्थात A, B और C को स्टैंड पर रख कर उनमें सिल्वर नाइट्रेट की कुछ बूंदे मिलाते हैं बच्चों, सिल्वर नाइट्रेट की बूंदे मिलाते समय विशेश सावधानी बरते हैं, उन्हें न गिराएं क्योंकि ये बहुत महंगा होता है रासाइनिक प्रक्रिया के लिए उसकी कुछ बूंद ही परियाप्थ हैं चुंकि सिल्वर नाइट्रेट एक अभिकर्मक है, इसलिए उसे मिलाते ही A, B और C इन परक्रियों में रासाइनिक प्रक्रिया शुरू हो जाती है अपने निरीक्षणों को एक टेबल बनाकर उसमें लिखे जैसे ही हम सिल्वर नाइट्रेट की कुछ बूंदे मिलाते हैं, रासाइनिक प्रक्रिया शुरू हो जाती है और कुछ उत्पाद तयार होते है ये उत्पाद द्रव रूप में न होते हुए ठोस रूप में होते है विलयन के ठोस उतपात के रूप में जो निर्मान होता है उसे अवक्षेब कहते हैं और उस प्रक्रिया को प्रेसिपिटेशन कहा जाता है तीनों परखनलियों में हम अवक्षेब देख सकते हैं इसका अर्थ है कि जब हम तीनों योगिकों को या विलयन के साथ सिल्वर नाइट्रेज को मिलाते हैं तब अवक्षेब तयार होते हैं इससे हमें अनुमान लगा सकते हैं कि इन तीनों विलयन में हेलोईड और हेलोजन के योगिक रहे होंगे हलाइट के कारण ही हमें अवक्षेप प्राप्थ होते हैं परखनली A में निर्मित अवक्षेप सफेद रंग का है परखनली B में निर्मित अवक्षेप हलके पीले रंग का है परखनली C में निर्मित अवक्षेप गहरे पीले रंग का है विशिष्ट विलेयन में कौन सा आयन है यह हम इन तीन रंगों के कारण बता सकते हैं सफेद रंग ख्लोराइड दर्शाता है, हलका पीला रंग ब्रोमाइड दर्शाता है और गहरा पीला रंग अड़ाइड दर्शाता है निरीक्षन, परक्नली, रायसायनिक अभिक्रिया, अवक्षेप का रंग आयन, A, KCl अधिक AgNO3 इससे निर्वित होता है, KNO3 अधिक AgCl, अवक्षेप का रंग सफेद और आयन ख्लोराइड अर्थात, C-L B, KBr अधिक AgNO3 इससे निर्मित होता है, KNO3 अधिक AgBr, हलका पीला ब्रोमाइड C, KL अधिक AgNO3 इससे निर्मित होता है, KNO3 अधिक AgL, गहरा पीला आयोडाइड इस प्रयोग के निशकर्ष निन लिखित होंगे पहला हमने आवर्थ सारणी के 17 समुह के तीनों विलियन जिसमें हलाइड या हेलोजिन के योगिक हैं पहचान लिये हैं उनमें प्रेसिपिटेशन होती है और अलग-अलग रंगों के अवक्षेपों की भी निर्मिती होती है रंगों की कारण हम क्लोराइड, ब्रोमाइड या आयोडाइड को जान पाते हैं ये प्रक्रिया गुणात्मक विशलेशन का प्राथमिक उधारण है अगर हम वास्तव में जानना चाहते हैं कि कौन सा क्लोराइड, ब्रोमाइड या आयोडाइड है तो हमें कुछ और परिक्षन करने होंगे उन्हें पुष्टिकरी परिक्षन कहते हैं सारे तत्व एक ही समुखे हैं क्यों? क्योंकि ये सारे सिल्वर नाइट्रेट के साथ अभिक्रिया करते हुए अवक्षेप निर्मान करते हैं भलेईवे अलग-अलग रंगों के क्यों नहों पर अवक्षेप निर्मान करना सत्रवे समुख का द्योतक है जाविक्षेप निर्मान करते हैं